स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi Go या फिर
किसी भी Redmi mobile में यदि आपका यहाँ पे SIM card not inserted problem आपको शो कर रहा है तो उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों कुछ ही देर पहले मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा था, मुझे यहाँ पे नोटिफिकेशन बार पे सिम कार्ड नॉट इंसर्टेड मुझे यहाँ पे दिखा रहा था, तो उसे मैंने फिक्स कर दिया है। आप भी कैसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूं कि वीडियो के अंत तक आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, सबसे पहले तो आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पे SIM card and mobile network पे आपको जाना है। अभी दोस्तों यहाँ पे आपको जो सिम कार्ड में प्रॉब्लम आ रहा है वो सिम कार्ड आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और एक बार अपना सिम कार्ड को ऑफ कर दीजिए आप, ठीक है। एक बार ऑफ कर दीजिए सिम कार्ड को, उसके बाद में यहाँ पे दोबारा से इसे ऑन कर दीजिएगा, ठीक है। कभी-कभी दोस्तों ये ऑन ऑफ करने के बाद में ही जो है हमारा सिम कार्ड काम करने लग जाता है। यदि फिर भी काम नहीं करता है कोई दिक्कत नहीं, प्रीफर नेटवर्क टाइप में जाके यदि आपका मोबाइल वोल्टी ई है तो यहाँ पे प्रीफर वोल्टी ई जो सेलेक्ट हुआ है, एक बार दोस्तों ये मोबाइल यहाँ पे दोस्तों आपको प्रीफर नेटवर्क टाइप में एक बार प्रीफर थ्री जी क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में दोबारा जाके प्रीफर एल टी ई कर दीजिए, बैक चले आइए। उसके बाद में अपना मोबाइल में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना सेटिंग्स में आने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको मोड सेटिंग्स में जाना है और एयरप्लेन मोड को एक बार ऑन कर देना है। उसके बाद में इसे ऑफ कर दीजिएगा दोबारा। और दोस्तों यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग रीसेट में भी एक बार चले जाइए और अब दोस्तों यहाँ पे अपना नेटवर्क सेटिंग को आप यहाँ से रीसेट कर दीजिएगा पासवर्ड भर के, ठीक है। तो दोस्तों इतना करने के बाद में आपका जो भी प्रॉब्लम है सिम का वो सारा कंप्लीट सॉल्व हो जाना चाहिए। इनकेस नहीं होता है तब दोस्तों आपको एक फ़ाइनल सॉल्यूशन बताता हूँ। फाइनल सॉल्यूशन जो है वो आपको लास्ट में ही करना है, ठीक है। एडिशनल सेटिंग में चले जाइए और बैकअप एंड रीसेट पे चले जाइए। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको फैक्ट्री रीसेट में जाके अपना फ़ोन को एक बार रीसेट कर देना होगा, ठीक है। लेकिन बैकअप रख के करिएगा, आपका सारा एप्लीकेशन वगैरह कुछ भी डिलीट नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपका फाइनल सॉल्यूशन है। और दोस्तों एक बार जो है आप अपना सॉफ्टवेयर भी चेक कर लीजिएगा अबाउट फ़ोन में जाके, यहाँ पे सिस्टम अपडेट आया हुआ है तो इसे आप अपडेट कर दीजिए, क्योंकि कभी-कभी हमारा यहाँ पे सिम का नेटवर्क में सिम में जो है यहाँ पे अपडेट आने की वजह से भी कभी-कभी प्रॉब्लम दिखाई देता है। तो ये सारा करने के बाद में दोस्तों डेफिनेटली भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.